Hello friends, hello students, कैसे हैं आप लोग? तो आज इंडियन पॉलिटी में से ही एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि करंट इवेंट्स में भी इस समय चल रहा है, कर्नाटका हाई कोर्ट ने जो HIJAB row में फैसला दिया है, जो hijab के केस में फैसला दिया है, उसमें से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक आर्टिकल, आर्टिकल 25, जो कि फ्रीडम ऑफ रिलीजन के साथ जुड़ा हुआ है, वो निकलकर सामने आता है। तो आज मैं उसी को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि ये जो असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है वो क्या है, आर्टिकल 25 क्लॉज 2 सब क्लॉज ए क्या है, तो इसको आप लोग ध्यान से सुनिएगा। तो सबसे पहले जो चीज़ हमें समझनी चाहिए वो है आर्टिकल 25, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको न्यूज़ में पढ़ने को मिलेगी। तो article 25 part 3 fundamental rights, freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion. In short आपको अपने रिलीजन के साथ जुड़े हुए हर तरह के fundamental rights जो हैं वो आपको आर्टिकल 25 में देखने को मिलते हैं। तो कॉन्साइंस का मतलब है कि आप किस तरह से अंतरात्मा का रिश्ता अपने भगवान के साथ बना सकते हैं, जिसको भी आप पूछते हैं। फ्री प्रोफेशन, आप उसके साथ जुड़ा हुआ प्रोफेशन, उसके साथ जुड़ी हुई प्रैक्टिसेस और प्रोपेगेशन, अगर आप अपने धर्म को फैलाना चाहें सही तरीकों से तो वो किस तरह से किया जा सकता है, ये सब आपके fundamental rights आर्टिकल 25 के अंदर दिए गए हैं। इस आर्टिकल के अंदर जो है वो इसका क्लॉज 2 और सब क्लॉज ए, ये आपको रिपीटेडली न्यूज़पेपर में पढ़ने को मिलेंगे। ये HIJAB row के साथ जुड़ा हुआ जो फैसला आया है उसके बाद, तो उसको एक बार देख लेते हैं। Nothing in this article shall affect the operation of any existing law or prevent the state from making any law. ध्यान से सुनिएगा, state can make law for what? To regulate, restrict any economic, financial, political or other secular activity which may be associated with religious practice. तो गवर्नमेंट जो है वो लॉ बनाकर आपकी इस तरह की प्रैक्टिसेस को रोक सकती है। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 25 क्लॉज 2 सब क्लॉज ए के अंदर बिल्कुल बताया गया। तो अगर कर्नाटका गवर्नमेंट ने वहां पर hijab डालकर स्कूल में आने से मना किया तो वो किसी भी तरह से अनकॉन्स्टिट्यूशनल अभी तक तो साउंड नहीं कर रहा है। हाँ, सुप्रीम कोर्ट में अब ये मामला गया है, वहां देखिए इसका क्या इंटरप्रिटेशन निकाला जाता है। और एक और टर्म जो बहुत ज्यादा आपको खबरों में मिलेगी वो है असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिसेस, क्योंकि कर्नाटका हाई कोर्ट ने कहा है कि ये असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, hijab का पहनना असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस में नहीं आता। असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस का मतलब क्या है? All those practices that are fundamental to a religion and not following them would result in the change of religion itself. अगर कोई प्रैक्टिस जिसको आप फॉलो नहीं करेंगे तो आपका धर्म ही परिवर्तित हो जाएगा। Further, denying the essential religious practices would violate Article 25, which talks about the freedom of conscience, free profession, practice and propagation of religion.
तो असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिसेस जो हैं वो आपके धर्म की आइडेंटिटी के तौर पर मानी जाती हैं। तो ये डेफिनेशन आपको असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिसेस की पता होनी चाहिए। अब ये डॉक्ट्राइन ऑफ एसेंशियलिटी पैदा कहाँ से होती है? जो डॉक्ट्राइन ऑफ एसेंशियलिटी है ये सेवन जजेस का बेंच था, आप यहाँ देख सकते हैं सेवन जजेस बेंच था सुप्रीम कोर्ट का। Uh, Shirur Mutt case 1954, the court held that the term religion will cover all rituals and practices integral to a religion. तो कोई भी रिचुअल्स, कोई भी प्रैक्टिसेस जो कि एक धर्म द्वारा की जाती हैं वो धर्म का हिस्सा माना जाए, मानी जाएगी। And took upon itself the responsibility of determining the essential and non essential practices of a religion. तो कोर्ट ने कहा कि हम जिम्मेदारी लेते हैं कि असेंशियल नॉन असेंशियल जो प्रैक्टिसेस हैं उनको डिफाइन करने का काम हम करेंगे। तो क्या इससे पहले भी ये कभी सामने आया है असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिसेस का मुद्दा? यस, आप यहाँ कुछ केसेस की लिस्ट देख सकते हैं, जैसे ये शिरूर मठ केस 1954 जहां से ये सारा का सारा शुरू हुआ, तो उसके अंदर सेवन जजेस बेंच ने इसको डील किया था। उसके बाद आप, अ, Sardar Syedna Tahir Saifuddin Sahib versus state of Bombay 1962 में, जिसमें फाइव जजेस बेंच ने यह फैसला दिया था कि जो दाऊदी बोहरा कम्युनिटी है वो अपनी कम्युनिटी में से एक्स कम्युनिकेट कर सकते हैं, मेंबर्स को निकाल सकते हैं, और ये पावर हेड प्रीस्ट के पास है। The court reiterated that essential practices is to be gathered from the text and tenets of the religion. तो आपकी जो धार्मिक किताबें हैं उसके अंदर से हमको पता चलेगा कि असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस किसको बोलना चाहिए। उसके बाद आचार्य जगदीशानंद तांडव डांस केस, अ, 2004, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि Tandav dance was not an essential practice of the Anand Marg faith. तो यहां पर अगेन कि तांडव, अ, ना करेंगे तो आपका धर्म नहीं बदलेगा, या तांडव करने से आपका धर्म, अ, जो है वो बचा रहेगा। तो उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास शायरा बानो ट्रिपल तलाक case 2017, Supreme Court held that triple talaq was against the basics of the Quran and violative of the Shariat. So इसीलिए इसको हम असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं मान सकते। सबरीमाला में 2018 में फाइव बेंच, अ, फाइव जजेस का बेंच बैठा, उन्होंने कहा कि सबरीमाला में, अ, जो, अ, विमेन हैं उनकी एंट्री जो है, अ, बैंड है, तो ये एक असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं मानी जा सकती, विमेन को एंट्री देनी चाहिए। हिजाब केस में क्या कहा, cite, uh, citing different rulings of the Supreme Court and various high courts and drawing upon from the Quran and other sources of the Islamic law. ध्यान से सुनिएगा, कुरान का रेफरेंस है। तो थ्री जज बेंच ने ये कहा कि हिजाब जो है वो एक असेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है इस्लामिक फेथ में। हिजाब ना पहनने से आपकी धार्मिक आइडेंटिटी के ऊपर कोई असर नहीं आता है, और Holy Quran does not mandate wearing of hijab और head gear for Muslim women. Whatever is stated in the above surahs, surahs मतलब जो आयतें हैं, we say is only directory because of absence of prescription of penalty.
और penance for not wearing hijab, तो आप अगर hijab नहीं पहनेंगी तो आपके लिए कोई सजा का प्रावधान कुरान में या उसकी आयतों के अंदर नहीं है। It is not that if the alleged practice of wearing hijab is not adhered to, those not wearing hijab become the sinners and Islam loses its glory and it ceases to be a religion. तो hijab पहनने से आप, अ, इस्लाम धर्म को बचा नहीं रहे और hijab ना पहनने से आपका धर्म जो है वो किसी भी तरह से ना तो बदल रहा है ना डिस्ट्रॉय हो रहा है। तो सिंप्लिसिटी से इस एस्पेक्ट को आप समझ लीजिए। तो आप लोगों ने जो बेसिक इंफॉर्मेशन है इस केस के साथ जुड़ी हुई और आर्टिकल 25 क्लॉज 2 सब क्लॉज ए के साथ जुड़ी हुई, आई होप आप लोगों ने इसको ध्यान से सुना होगा। इन केस अगर आपके पास कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लीव कर सकते हैं। So keep visiting SKI Braintrain, download our app, tell other people to download our app, subscribe our YouTube channel. Stay safe, stay happy, have a good day.